ओम शान्ति ओम शान्ति ना ओम शान्ति तो तो समझ मैं यह विमार क्यों यह गरीब क्यों यह श्रीमंत क्यों इसका जवाब मिला अभी आपक्या हाथ में है कि मुझे सारे कलप में अाश्तर हो गया इस जनम में अभी कुछ ने कर सकता, अभी भविश के लिए, अभी मकान ये बन गया, दुसरा बनाते समय, ऐसा ने बनाना, ऐसा बनाना है, है ना भविश आपके हाथ में, तो भविश चाते हो, तो उसके लिए सोचो कि सदाध धनवान बनना चाहिए, सदाध निरोगी काया क्या चाहिए, सदाध धन संपत्यों से भरपूर होना चाहते हो, तो क्या करना चाहिए, कौन बताएगा, तो क्या क्या करना चाहिए तो तन से कितना करना चाहिए कम से कम एक मिनिट इस यगी के सेवा करो एक जनम के लिए निरोगी काया मिलेगा धन कितना चाहते हो एक जनम के लिए इतना करो एक जनम के लिए निरोगी के लिए करेते हो, शुब सोचते हो, मुरली के पॉइंट सुनाते हो, दूसरों को, तो मन की सेवा किया, सदा मन हर्षित रहेगा, कोई भगवान किसी को कुछ ने करता है, गरीब ने करता है, श्रिमान ने करता है, विधी बताता है, समझ में आया?